सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेर किया जा रहा है। पर कीवद सर्च किया इससे हमें दन्यू इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल मिला। 4 सितंबर 2021 के इस आर्टिकल में बताया गया है कि मध्यप्रदेश के देवास में 11 वर्ष ये लड़की के साथ भाग कर मध्यप्रदेश पहुंचा था। लोगों को लगा कि ये लड़का मुस्लिम समुदाई से है और हिंदू लड़की को भगा कर ले जा रहा था। इस से कथित लव जिहाद समझ कर भीड ने लड़के के पिटाई की थी। पुलीस के हवाले से रिपोर्ट में बताया गया है कि लड़का और लड़की दोनों ही हिंदू थे और उत्तरप्रदेश के रहने वाले थे। इस पूरे मामले की चानकारी जुटाने के लिए औल्ट न्यूज ने देवास के एसपी शेव दयाल सिंग से समपर किया। उन्होंने भी हमें यही बताया कि इस घटना में कोई लव जिहाद का एंगल नहीं था। लड़का और लड़की दोनों नाबालिक थे और दोनों ही हिंदू समुदाई से थे। शेव दयाल सिंग ने ये भी बताया कि मामले में पुलीस ने लड़की को पीटने वाले लोगों के खिलाफ शिकायत दर्ज कर कारवाई शुरू कर दी है और लड़का और लड़की को उत्रप्रदेश पुलीस को सौप दिया गया है। कुल मिलाकर कथित लव जिहाद समझकर मध्यप्रदेश में भीड ने एक नाबालिक लड़की की पिटाई की थी। उनका मानना था कि मुसलिम लड़का एक हिंदू लड़की को भगा कर ले जा रहा था। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर भी लव जिहाद के एंग कर दो